समझाइए, इतना इंपॉर्टेंट चुनाव दिल्ली में aam aadmi party और congress का गठबंधन भी हुआ, Kejriwal की कमी तो aam aadmi party को जरूर खलेगी इस प्रचार के दौरान। आमने सामने की आर पार की बड़ी डू और डाई, मरो करो या मरो वाली लड़ाई है।
देखिए, arvind kejriwal जो है वो स्टार प्रचारक, सबसे बड़े प्रचारक हैं aam aadmi party के, और aam aadmi party जो कि इंडिया गठबंधन का हिस्सा है तो इंडिया गठबंधन के भी एक बड़े प्रचारक हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। और अगर ऐसे में चूंकि गिरफ्तारी हो गई है, आज कोर्ट क्या फैसला करता है तो, और अगर वो परिदृश्य से बाहर रहते हैं, मतलब प्रचार से, तो निश्चित रूप से aam aadmi party के लिए एक बड़ी चुनौती तो होगी, क्योंकि मनीष सिसोदिया भी नहीं है, संजय सिंह जो दो उनके और बड़े स्टार प्रचारक हैं, संजय सिंह और मनीष सिसोदिया, वो भी जेल में है। तो ऐसे में aam aadmi party के सामने एक बड़ा संकट तो यह है कि जो क्राउड पुलर उनके नेता हैं तीनों, वो तीनों क्राउड पुलर अगर जेल में होंगे तो अब संदीप पाठक या सौरभ भारद्वाज या आतिशी वो क्राउड पुलर नहीं है जो arvind kejriwal है, मनीष सिसोदिया है या संजय सिंह है। और खासकर तीनों सिर्फ दिल्ली में ही नहीं, अरविंद और संजय सिंह और की तो डिमांड दिल्ली के बाहर भी है, तो पंजाब में और राज्यों में मनीष की डिमांड, तो ये एक लॉस उस दृष्टि से तो aam aadmi party के लिए होगा चुनाव में, अगर सब कुछ इसी तरह रहता है तो। लेकिन जैसा कि अभी अपने प्रवक्ता के सुरेश जो हैं राजेश जी कह रहे थे कि aam aadmi party सड़क की पार्टी है, तो निश्चित रूप से कम से कम पंजाब और दिल्ली में तो aam aadmi party बहुत जुझारू तरीके से लड़ी है और उसने उसका जो राजनीतिक जिस तरह नतीजे आए हैं विधानसभा चुनावों के, उसमें उसे साबित भी किया है कि वो काडर और मास बेस दोनों के बीच की पार्टी है दोनों राज्यों में, और बहुत मजबूती से लड़ी है और congress से भी लड़ी, bjp से भी लड़ी, अकाली दल से भी लड़ी।
राजेश गुप्ता,
तो मुझे लगता है वो एक उसकी ताकत है, स्ट्रेंथ, वो ताकत अभी उसकी है, जो फाइटिंग स्पिरिट है वो उसकी मजबूत उसकी है।
ओके, जो फाइटिंग, जो फाइटिंग स्पिरिट है। विनोद जी एक सवाल और, हाँ ओके, एक सवाल और विनोद जी, ऐसे में हम जैसे अभी शर्मा जी कह रहे थे ना, बोले मुझे भी याद नहीं पड़ता कि चुनाव के बीच किस तरह ऐसे सिटिंग सीएम की गिरफ्तारी हुई हो। चुनाव के बीच मुझे नहीं याद पड़ता है। चुनाव के बीच में अगर ऐसी गिरफ्तारी होती है तो क्या हमदर्दी मिल सकती है या फिर इसका नुकसान हो सकता है? परसेप्शन की लड़ाई किस तरफ जाती हुई देखते हैं?
देखिए, ये बात सही है कि चुनाव के बीच में एक सिटिंग सीएम की, वो भी arvind kejriwal जैसे मुखर नेता की गिरफ्तारी मुझे भी अपने 40 साल के पत्रकारिता के करियर में याद नहीं पड़ती चुनाव के बीच हुई हो।
हाँ।
गिरफ्तारियां बहुत हुई हैं। अब ये निर्भर करता है कि इंडिया गठबंधन, चूंकि पूरा गठबंधन aam aadmi party के साथ है, कैसे इस गिरफ्तारी को एक पॉलिटिकल विक्टिम कार्ड के रूप में पेश करता है। इंदिरा गांधी की गिरफ्तारी इमरजेंसी के, के बाद 77 में हुई थी तो जनता पार्टी को बहुत महंगी पड़ी थी और उसके बाद जनता पार्टी को उसका नुकसान उठाना पड़ा। इसी तरह जब congress सरकार थी केंद्र में और आप याद कीजिए आप मंदिर आंदोलन चल रहा था तो आडवाणी जी और बहुत जोशी जी तमाम वो राजनीतिक गिरफ्तारियां थी या हवाला कांड हुआ, कई लोगों पर छोड़े गए, तो उससे bjp को एक विक्टिम कार्ड खेलने का मौका मिला था, उसका फायदा उसको हुआ लॉन्ग रन में। नरेंद्र मोदी जी जब गुजरात के मुख्यमंत्री थे तो उनसे एसआईटी ने पूछताछ की बड़ी लंबी चौड़ी, आठ आठ नौ नौ घंटे, और अमित शाह जी की गिरफ्तारी हुई थी, उसका फायदा bjp को मिला।
पूरे देश में और उसको भी एक सिंपैथी वेव मिली। अब क्या arvind kejriwal की गिरफ्तारी, हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी, क्या इंडिया गठबंधन उसको सिंपैथी वेव में बदल सकती है? ये इंडिया गठबंधन के परस्पर कोऑर्डिनेशन और राजनीतिक कौशल पर निर्भर करेगा, क्योंकि एक बड़ी बात है, इंडिया गठबंधन एक समस्या है। वो समस्या ये है कि पार्टियां हैं जरूर एकजुट, हालांकि कल जिस तरह से सब समर्थन में आए हैं वो अपने आप में एक उनके लिए उपलब्धि है गठबंधन के लिए, जिस तरह एकजुट होकर समर्थन किया, लेकिन उसमें कोई एक दूसरे को आगे बढ़ के हीरो नहीं बनाना चाहते हैं।
हम्म।
congress नहीं चाहेगी कि पूरे देश में arvind kejriwal हीरो बने, aam aadmi party नहीं चाहेगी कि congress पार्टी का, का को इसका फायदा मिले, इसी तरह दूसरे नेता भी। ये एक अगर इस अपने आंतरिक प्रतिस्पर्धा और प्रतिद्वंदिता और इस से, से विरोधाभासों से इंडिया गठबंधन के नेता मुक्त हो जाएं तो निश्चित रूप से एक सामूहिक विरोध वो खड़ा कर सकते हैं।
हाँ।
और मैं एक अतिवादी बात कह रहा हूं, आरपी सिंह जी हमारे मित्र हैं, ये सुने इस बात को ध्यान दे करके कि अगर कहीं ये अतिवादी है, ये इंडिया गठबंधन मान लीजिए प्रतीक स्वरूप ये चुनाव ये घोषणा कर दे कि चलिए हम चुनाव का ही बहिष्कार करते हैं, आप 400 पार नहीं 500 पार ले जाइए, हैं, तो फिर देश में क्या माहौल होगा?
हाँ। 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 हाँ।
तो या, या मिलकर के राष्ट्रपति के पास जाएं, मेमोरेंडम दें और एक सड़क पर उतरें, तब निश्चित रूप से उसका फायदा इंडिया गठबंधन को मिल सकता है। लेकिन क्या वो ऐसा करेंगे?
क्या क्या फायदा मिलेगा विनोद जी? मतलब अगर चुनाव में बहिष्कार ही कर देंगे तो फायदा कैसे मिलेगा?
नहीं, नहीं, बहिष्कार कर देंगे तो सरकार पर दबाव पड़ेगा कि भाई, भाई देखिए, अगर पूरा विपक्ष बहिष्कार कर देता है तो उस चुनाव की सैंक्टिटी तो नहीं रहेगी ना।
हाँ।
भले चुनाव
पर चुनाव तो रुकेगा नहीं ना विनोद जी।
नहीं, सरकार चाहे तो चुनाव को बात कर सकती है, फिर विपक्ष से बात करके कहे कि भाई आप चुनाव लड़िए, चुनाव में लड़िए और बाकी मतलब फिर कुछ ये, ये देखिए, ये सब पोस्चरिंग होती है आंदोलन की।
ओके। हाँ।
अब करती है कि नहीं करते हैं, मैं कह रहा चलो बहिष्कार, चले बहिष्कार की बात नहीं भी करते मान लीजिए, अगर वो एक सामूहिक विरोध मजबूत खड़ा कर दे देश में इसको लेकर के सारे इंडिया गठबंधन घटक दल और कर सकते हैं, उनके अंदर क्षमता है।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हाँ। हाँ हाँ।
स्टालिन तमिलनाडु में कर सकते हैं, उद्धव ठाकरे शरद पवार महाराष्ट्र में कर सकते हैं, तेजस्वी बिहार में, akhilesh yadav उत्तर प्रदेश में, ममता बनर्जी बंगाल में, congress भी अपने अपने राज्यों में, और लगे कि हाँ इंडिया गठबंधन, ये एक तरह से मैं तो कहूंगा कि ब्लेसिंग इन डिस्गाइज हो सकती है इंडिया गठबंधन के लिए, अगर इंडिया गठबंधन मुद्दा बना पाए तो।
अगर वो इसे मुद्दा बना पाए तो। ओके।